Hi friends, welcome to my channel Monika Ki Rasoi. आज मैं बनाने जा रही हूँ Palak paneer. Palak paneer बनाने जा रही हूँ, वो भी बहुत ही नॉर्मल तरीके से। उन चीज़ों का यूज़ करके मैं Palak paneer बनाऊंगी जो नॉर्मली वो हर किचन में होते हैं और बहुत ही हेल्दी और इसके स्वाद में कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। बहुत ही स्वादिष्ट Palak paneer बनेगी। तो चलिए देखते हैं हमें इस Palak paneer को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने दो प्याज लिए हैं जिसे मैंने बारीक काट लिया है। एक छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, मैंने उसे कद्दूकस कर लिया है। दो हरी मिर्च, उसे मैंने बारीक काट लिया है और छः से सात लहसुन की कलियां मैंने उसे बारीक उसे भी बारीक काट लिया है। और हमें चाहिए नींबू और दो टमाटर लिया है, उसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। पनीर, कुकिंग ऑयल, नमक और पालक को मैंने तीन सीटी लगा के इसे उबाल लिया है। और इसमें जो पानी है उसे फेंकना नहीं है, उसे यूज़ करके हमें Palak paneer बनाना है। तो चलिए अब इसे मैं बनाने की विधि बताती हूँ। मैंने कढ़ाई लिया है, गर्म हो गई। अब इसमें हम डालेंगे कुकिंग ऑयल दो बड़े चम्मच। इसे थोड़ा गर्म होने दें और इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन के बाद इसमें हम डालेंगे घिसा हुआ अदरक, जिसे हमने कद्दूकस कर लिया था, और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे और फिर डालेंगे प्याज और साथ में डाल देंगे हरी मिर्च। और अभी मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से भुनना है जब तक इसका सुनहरा कलर ना हो जाए। जब तक इसका प्याज हमारा भुनता है तब तक जो हमारा ये पालक है इसे हम मिक्सर में अच्छे से इसका स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। तो हमारा जो प्याज है वो सुनहरे कलर का हो गया है। तो अब इसमें हम टमाटर को ऐड करेंगे, इन सबको मिक्स करेंगे। और टमाटर जो है हमारा अच्छे से गल के इसमें मिल जाए, इसके लिए इसमें हम डाल देंगे नमक। तो स्वाद अनुसार नमक डाल दें। एक ही बार इसमें नमक डाल देंगे अब, और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे।
हमारा टमाटर जो है और प्याज दोनों अच्छे से गल कर दोनों मिक्स हो गए हैं। तो अब इसमें हम मैंने जो पालक का जो पेस्ट बनाया था अब उसे हम इसमें ऐड करेंगे। मैंने ढाई सौ ग्राम पालक लिया है और इसमें मैं सौ ग्राम पनीर मिक्स करूँगी। तो मैंने इसमें पालक का जो पेस्ट था वो डाल दिया है। अगर ये आपको थोड़ी गाढ़ी लगे तो जो पालक उबालने वक्त जिसमें पानी था वही पानी इसमें डालें। अगर ना पानी बचे तो ही इसमें नॉर्मल वाटर डालें, नहीं तो फिर वही पालक का पानी उसे ही यूज़ करें। अब ये उबल रहे हैं तो जो हमारे पनीर के टुकड़े हैं उसे इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर दें और ढक के तीन से चार मिनट के लिए पकाएं, ताकि जो पनीर है उसमें जो भी हमने तड़के लगाए हैं उसका फ्लेवर अच्छे से पनीर में आ जाए। तो तीन मिनट हो चुके हैं और ये अच्छा से पनीर पक चुका है। तो अब हम इसे ऑफ कर देंगे और अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। गैस को ऑफ करके इसमें हम आधे नींबू का रस मिला देंगे। नींबू का रस मिलाने से क्या होता है, जो पालक का जो हरापन जो टेस्ट आता है ना वो नहीं आएगा। और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। तो बनके तैयार है हमारा पालक Palak paneer. मैंने इस पे कद्दूकस करके पनीर को गार्निश कर दिया है। तो आप इसे ज़रूर बनाएं, ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही ये टेस्टी है। तो अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियो को तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें। Thank you.